एक और थोड़ा सा आसान सवाल ही है ये भी। सर कितने प्रोसेस बोला है? प्रोसेस ए बनाइए, प्रोसेस बी बनाइए। चलिए ठीक है सर, पढ़ लेते हैं। कहता है the product manufacturing concern pass through the two process A and B their finish stock. A में जाएगा और बी में फिनिश स्टॉक निकल देगा। It's ascertained that the each process normally 5% total weight loss and 10% scrap. Sir दो कहानी है, एक स्क्रैप है एक वेट लॉस है, इसको समझना पड़ेगा। वेट लॉस का मतलब क्या है? मेरी एक दुकान है परचून की, और मान लेते हैं ये चीनी, इस बैग में चीनी है और मैं सामान बेच रहा हूं। अब चीनी मैंने खरीद के लाया 30 किलो का एक बैग, जिसे हम बोलते हैं एक कट्टा। 30 किलो मैंने एक बैग खरीदा चीनी का, तो अब मैं किलो के हिसाब से बेचूंगा ना, अब किलो किलो बेचूंगा मैं। अब मान लेते हैं एक एक किलो करके मैंने 30 लोगों को बेचा। तो अगर मैं अपने उसकी बात करूं बैलेंस, यानी अपने तराजू की बात करूं, तो वहां पे अगर कोई कस्टमर 1 किलो लेने आएगा ना और वहां बिल्कुल एग्जैक्ट 1 केजी लिखा रहेगा, तो कस्टमर इंतजार करेगा थोड़ा और कब डाला जाएगा। मतलब अगर 1 किलो दे दिया ना तो कस्टमर आप सुना के चले जाएगा, बिल्कुल ऐसा ही तोल रहे हो यार, कोई सोना थोड़ी है ये। यानी आपको थोड़ा 10 ग्राम 20 ग्राम फालतू दिखाएगा तो लगेगा ठीक है अब चलो। यानी अब 10-10 ग्राम 20-20 ग्राम करके वो एक्स्ट्रा दे रहा है, लगभग लगभग 100 ग्राम से 200 ग्राम तो इसके चले गए कस्टमर के पास। दैट इज वेट लॉस. क्या ये लॉस के पैसे मिलेंगे मुझे? नहीं मिलेंगे। या फिर मैंने रखा और इसमें से चूहे खा गए, वो भी मेरे वेट का लॉस है। इसका मतलब सर वेट लॉस का पैसा कभी नहीं मिलता, कभी रिकवर हो ही नहीं सकता। लेकिन जो स्क्रैप होता है ना वो लॉस होता है। मान लेते हैं इसमें आपने 5 किलो या फिर कितने भी आपका कुछ ऊपर का जो पोर्शन था ना ये वाला, यहां आपका पानी गिर गया, जिसकी वजह से ये ऊपर वाला पोर्शन आपका चीनी खराब हो गया, आपने उसमें से निकाल लिया अलग अलग अलग। एक दुकानदार, एक कस्टमर आया, 1 किलो चीनी दे दो, आपने बोला कि दो तरीके के चीनी है अब हमारे पास, एक गीला चीनी लेना है या सूखा लेना है। गीला लोगे तो मैं आपको थोड़ा सस्ता लगा दूंगा, 40 रुपए की जगह पे मैं 15 रुपए किलो दे दूंगा आपको, और अगर आप सूखा लोगे तो भैया ये तो 40 ही मिलेगा। अब कस्टमर सोच में भी पड़ सकता है, वो देखेगा भैया कौन सा लेना है नहीं लेना, उसके अकॉर्डिंग उसको दे देंगे। तो ये क्या हो गया हमारा, ये खराब होने की वजह से स्क्रैप हो गया ये।
तो स्क्रैप क्या होता है हमारा, बिक जाता है और वेट लॉस नहीं बिकता। दोनों में डिफरेंशिएट आपको पता होना चाहिए। मैंने एक छोटा सा एग्जांपल लिया, कुछ भी हो सकता है एग्जांपल, जो मन में आता है वो दे देता हूं मैं। इसके बाद आगे क्या कहता है, process A and B realise 80 पर टन, एक टन का 80, अब ये 80 पैसा है रुपीस है, देख लेते हैं, ये हजार टन है और कॉस्ट है 125, 80 होगा क्योंकि ना सामान 125 रुपए का है, और 200 पर टन। कहता है जो स्क्रैप होगा ना वो 80 रुपए पर टन के हिसाब से बेच दिया जाएगा। टन क्या है, वेट का मापने का तरीका है, और दूसरा 200 रुपए पर टन के हिसाब से बेच दिया जाएगा। कहता है process ए के अंदर मटेरियल यूनिट इतने लगे हजार, मटेरियल ये wages manufacturing. Prepare the process account show per ton each process, her process का एक टन का खर्चा भी बताना है, यानी पर यूनिट कॉस्ट भी सीखा था पिछले बार। आगे कहता है there is no work in progress, कोई ओपनिंग स्टॉक क्लोजिंग स्टॉक नहीं है, तो ओपनिंग क्लोजिंग वाला तो अभी सीख भी नहीं रहे हम। तो फटाफट से इसका आपको आइडिया लग गया होगा, मैं फटाफट देखो करके दिखाता हूं ये सवाल। दो ही process बनाने हैं, एक सर दो, सर दो, particular unit amount, unit amount. ये सर है process ए, बन गया हमारा process बी। चलिए करें स्टार्ट। सर process ए के अंदर कहता है कि भैया माल जो लगा हजार टन लगा, तो मटेरियल हजार टन लगा और एक टन की कीमत, एक टन की कीमत 125 रुपए है, तो हजार इंटू एक सौ पच्चीस का मतलब, पहला पॉइंट समझ में आ गया हर किसी को। फिर बोलता है भैया अठारह हजार का वेजेस लग गया। फिर बोलता है भैया मैन्युफैक्चरिंग एक्सपेंस, मैन्युफैक्चरिंग एक्सपेंस कितने लग गए, और यही सेम ना अगले में भी लगना है, मैं इसे कॉपी कर लेता हूं।
इनपुट भी आएगा। पहले आप यहां तक देखिए जो मैंने लिखा है। अब आगे बात करते हैं, नॉर्मल लॉस है तो बाई में आ जाएगा। नॉर्मल लॉस कहता है पहले process में होगा हमारा वेट भी होगा और नॉर्मल लॉस भी होगा। तो नॉर्मल लॉस कहता है कितना होगा हमारा दस परसेंट, तो सर हजार का दस परसेंट दैट इज सौ, और वेट लॉस होगा, और वेट लॉस जो होगा हमेशा इसी का होता है परसेंटेज, तो वेट लॉस होगा पांच परसेंट दैट इज पचास। वेट लॉस तो बेच ही नहीं पाएंगे हम। नॉर्मल लॉस बोलता है अस्सी के हिसाब से भाई बेच दे, तो ले भाई अस्सी के हिसाब से बिक गए। कैसे आया ये, ब्रैकेट में लिख देते हैं सौ गुना में अस्सी, सवाल में गिवन था। इसके बाद कुछ क्लोजिंग स्टॉक नहीं था तो पहुंचा दो इसे बाय process. एक लाख पच्चीस हजार, अठारह और छह चौबीस, एक लाख उनचास हजार, दस हजार था, एक हजार था, एक हजार था, माइनस डेढ़ सौ तो कितने हो जाएंगे हमारे, माइनस आठ हजार तो एक लाख, हाँ अच्छा हजार है क्या ये कहता है भैया पर यूनिट कॉस्ट बताओ इसका, process ए का per unit cost that is हमारा एक सौ इकतालीस डिवाइडेड बाय आठ सौ पचास, कितने आ गए sixty five point eight eight nine, जो मर्जी ले लो। सर process टू में भी पचास रुपए है वो को, हाँ मैंने मान लिया है पचास पैसे, पिछले से अब आगे पे आ जाते हैं। चलिए अब process टू में आ जाएगा। यहाँ पे कहां से सामान आ रहा है भैया, यहाँ पे सामान आ रहा है process ए से। कितना सामान आ रहा है सर process ए से? आठ सौ पचास। कितने रुपए का? एक इकतालीस। मटेरियल लगा है फिर से क्या process में? बिल्कुल लगा है सर, ये रहा। कितने का लगा सर? सत्तर। तो यानी सर इनपुट और लगा सत्तर, और कितने रुपए के भाव से? दो सौ। इसके बाद वेजेस लगा क्या, और फिर अगला अब यहाँ पे भी नॉर्मल लॉस होगा और वेट लॉस होगा, तो by normal loss. Sir normal loss पता है किसका होगा? ये जो लग रहा है ना हमारा टोटल, यानी 920 का, शायद बुक में इसका आंसर गलत है तो वो आप मैच कर लीजिएगा। 920 का, जहाँ तक मुझे याद है इसका आंसर गलत है, तो इसका 10% 92। अब इस 92 को हम बेच देंगे 200 के भाव से। 200 के भाव से बिका है ना? नहीं, स्क्रैप किस भाव से बिका है? 200 के हिसाब से, इनटू में 200 यानी 18,400। और बाय साइड में आएगा वेट लॉस, डब्ल्यू एल लिख रहा हूं, वेट लॉस कितना? 5%, तो 920 का 5% भाई साहब। अब सारा का सारा हो जाएगा एफ जी, फिनिश गुड्स, तो एक लाख इकतालीस हजार, चौदह हजार, बारह हजार और छह हजार, वन। मैं थोड़ा जल्दी कर रहा हूं इसको, किसी को दिक्कत है तो वो फटाफट कमेंट में लिखे, मैं एक एक बच्चे का कमेंट पढ़ रहा हूं यहाँ, ऐसा नहीं है कि नहीं पढ़ रहा। 154 और ये रेट, आ, माइनस करो कितने आते हैं, नौ सौ, सात सौ बयासी, seven eighty two. Sir process B का per unit cost one fifty four six hundred divided by seven eighty two, one ninety nine point. इस सवाल में ना एक बात मेरे, देखो सवाल है तो सवाल करना पड़ेगा। इस बात में मेरे को एक बात समझ में नहीं आई पर्सनली कि भैया तूने ये दो सौ रुपये पर टन बेचा कैसे स्क्रैप को, नहीं आया मुझे ये बात समझ में, पर टन बेचा कैसे, क्योंकि 200 का तो कॉस्ट ही नहीं है, वैसे कैसे बेच लिया। ये क्वेश्चन आप में से किसी बच्चे को खटक सकता है, लेकिन सवाल है, करना पड़ेगा, कर दिया हमने। सर 10% कैसे लेना है? जितना इनपुट होगा इसका 10% लेना है टोटल का, या यहाँ पे यही था तो इसका 10% ये और इसका 5% ये, यहाँ पे इसका 10% और इसी का 5% लेना है। इसको बोला जाता है सर इनपुट। हमेशा लॉस जो होता है ना वो इनपुट का होता है, टोटल इनपुट का होता है, हमेशा इस बात का ध्यान रखना है। मटेरियल का अमाउंट कैसे आया सर? मटेरियल का अमाउंट आया इन दोनों को मल्टीप्लाई करके, क्योंकि 70 था और यूनिट थे यहाँ पे आ, दो सौ रुपए, और यहाँ पे भी ऐसे ही आया। कैसे आया सर? आपका था 1000 और 125 के हिसाब से। किसी को डाउट?